रिकॉर्डिंग भी चालू नहीं की, चलो। तो सबसे पहले आप मान के चलिए सर थ्योरी कितने नंबर का आएगा? हमारे पेपर में थ्योरी आने वाला है टोटल लगभग लगभग तीस नंबर का थ्योरी। अब तीस नंबर में पहला चैप्टर जो हम करेंगे उसमें आठ से दस नंबर का थ्योरी कवर होगा और सारे चैप्टर के मैं कुछ इंपॉर्टेंट भी बताऊंगा और जो फटाफट से एक्सप्लेन करने वाला है वो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है ना, जो जल्दी जल्दी मैं बताता जाऊंगा, आपने ध्यान से सुनना है। तो आ जाइए, चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर दिक्कत किस बात की, आ जाइए। अब कुछ बच्चों का ना एक ब-, कुछ बच्चों का ये भी कहना था कि सर हमारे सिलेबस में वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स है, तो सिलेबस आपके टेन ईयर में भी गिवन है और टेन ईयर हर बच्चे के पास होना ही होना चाहिए। और उसके साथ साथ देखा जाए कि, आ, इसके अंदर जो हमारा टेन ईयर में गिवन है हमारा, उसके साथ साथ अगर हम देखें तो यहाँ पे देखोगे आप जो यूनिट नंबर हमारा कोई कहीं पे भी वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स का डिस्कशन नहीं है, या du के सिलेबस से उठा लीजिए, कहीं भी नहीं बोला गया वैल्यूएशन ऑफ शेयर आएगा। लेकिन हाँ, मैं जरूर बोलूंगा इंटरनल में उनके क्वेश्चंस पूछे गए थे सिलेबस ना होते हुए, वो sol का इंटरनल था, तो आप उस पर ज़्यादा रिलाई ना करें क्योंकि sol के अंदर बुक में काफ़ी सारे मटेरियल्स ऐसे भी डले होते हैं जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो उस पर ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते। जो सिलेबस है हम पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है। चलिए सर, लास्ट क्लास में मैंने कुछ कराया था थोड़ा बहुत, लेकिन वो फिर, आ, मतलब कि कुछ रीजंस की वजह से मुझे जाना पड़ा तो वो रह गया था। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए मैं बताता जाऊंगा और फटाफट समझाता भी जाऊंगा। क्या कहता है, फाइनेंशियल अकाउंट <clears throat> और एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो सबसे पहले फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंशियल अकाउंट और कॉस्ट, इन सभी चीजों का रिलेशन आ जाता है। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का क्या, क्या काम होता है, इसका काम मेनली होता है फंड को मैनेज करना और इसका काम होता है मेनली अकाउंट्स को मैनेज करना, सिंपल सी बात। तो कहता है क-, आपका कॉम्प्लीमेंट्री, डू यू एग्री, क्या दोनों एक साथ चलते हैं, एग्री करते हो? बिल्कुल हाँ, एग्री करते हैं। दोनों एक दूसरे से ईच अदर को मिला के चलते हैं। डिसीजन लेना होता है, जैसे कि हमारा सेल्स, अगर, अगर हम बात करते हैं फंड का, इंटरेस्ट ज्यादा हो रहा है, इंटरेस्ट कैलकुलेशन कहाँ होगा, वो अकाउंट्स के डिपार्टमेंट में होगा, और उसके फैसला कहाँ लिया जाएगा, आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। तो ये पहला क्वेश्चन है, ओनली रीड करना है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ रीड करना है। इंपॉर्टेंट नहीं का मतलब छोड़ नहीं देना, रीड। मैं कुछ क्वेश्चंस ऐसे बताऊंगा जो कि रीड करने हैं और कुछ क्वेश्चंस ऐसे बताऊंगा जो कि आपको पूरा का पूरा याद कर लेना चाहिए, ठीक है ना। एक्सप्लेन आपका responsibility of the finance manager, read करके जाना है, ओनली दिस, और ज्यादा कुछ नहीं है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है फाइनेंस मैनेजर का। बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फंड को मैनेज करना, फंड को एलोकेट करना, फंड की आपकी अवेलेबिलिटी करवाना, तो ये सारी चीजें इनके हैं। तो ये चीजें आप एक बार पढ़ोगे, सारी चीजें पॉइंट्स वाइज इसमें लिखे हुए हैं थ्योरी में मैंने, ऐसा नहीं है कि आपको थ्योरी के अंदर कोई प्रॉब्लम आएगा। और जो लैंग्वेज है बुक के अंदर टफ लैंग्वेज है, इसके अंदर काफी इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है सारी चीजें, जो कि नॉर्मल, जैसे मैं इसे पढ़ूं तो क्या कहता है, कहता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है आपका of the financial management is the modern enterprises. तो तीन एंटरप्राइजेस हैं यहाँ पे, मॉडर्न है, ट्रेडिशनल है और एक मीडियोकर है, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या है कि financial management person who are responsible for आपका significant carry all of the financial function, सारे फाइनेंशियल फंक्शन, और फाइनेंशियल फंक्शन किससे रिलेटेड होगा, पैसे से। Thus he is one of the concern not only the raising of the fund, सिर्फ रेज नहीं करेगा फंड को, but he is also connect with the intimately even the आपका प्रोडक्शन से भी रिलेटेड होगा, क्योंकि वहां भी पैसे की जरूरत है, मार्केटिंग से रिलेटेड होगा, वहां पे भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जरूरत है, और अदर फंक्शन हो सकता है। तो ये कहाँ कहाँ जरूरत पड़ती है वो चीजें यहाँ बोल दिया। रेजिंग ऑफ द फंड में कहाँ कहाँ मेन फंक्शन ये है और अदर फंक्शन ये भी करता है, ठीक है। तो रीड करना है आपने, ठीक है। What role does the finance manager play in the modern, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा, मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, याद कर लीजिएगा, इसको लर्न कर लीजिएगा। अब मॉडर्न का मतलब क्या होता है सर? मॉडर्न का मतलब होता है कि पहले क्या होता था, फाइनेंस मैनेजर, फाइनेंस जैसे कि मान लेते हैं पुराने टाइम पे दुकान, आप कभी पुरानी मूवी वगैरह देखना, तो जब मूवी वगैरह देखोगे तो उसके अंदर मुंशी जी होता था, वही काम करता था, वो कोई फाइनेंस मैनेजर या कुछ ऐसा था ही नहीं, वो सिंपल सा बस एक खाते में लिख लिया, बस यही हो गया फाइनेंस मैनेजर। लेकिन जैसे जैसे हमारा ट्रेड बढ़ता गया बढ़ता गया, हमें हर चीज को स्पेशलाइज करना पड़ा, हर एक पॉइंट को हमें ध्यान से देखना पड़ा। तो उसको देखने में हमारा क्या हुआ सर, सब चीज को देखते देखते हर एक चीज के लिए स्पेशल हमें एक पर्सन अपॉइंट करना पड़ा। तो वहीं से मॉडर्न में इतनी ज्यादा चीजें, इतनी ज्यादा पॉपुलेशन, इतनी ज्यादा सेल हो गई, तो वहां पे फाइनेंस मैनेजर का बहुत मेन इंपॉर्टेंट रोल आ गया, फंक्शन। तो क्या कहता है, एक तो सबसे पहला फंक्शन देखो, थ्री फंक्शन है यहाँ पे, इन्वेस्टमेंट में डिसीजन कि भैया हम ये एसेट्स खरीदें या ना खरीदें, इन्वेस्टमेंट का मतलब एसेट से रिलेटेड होगा, हम आ, यहाँ पे शेयर्स इशू करें या डिबेंचर इशू करें उससे रिलेटेड। फाइनेंस से डिसीजन, फाइनेंस का मतलब कि पैसा कहाँ से लेना है, शेयर से, डिबेंचर से एंड ये सारी। डिविडेंड पे डिसीजन कि हमें डिविडेंड देना है या फिर रिटेन अर्निंग करना है। जैसे कहता है कि on marketing profit the firm has to decide to whether the proportionate profit should be distributed और शुड बी रिटेन, या फिर उसको क्या कर लें, कितना दे देना चाहिए और कितना रिटेन करना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट है, मॉडर्न वाला मुझे लगता है इस बार पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा, इसको पढ़ के जाइएगा। ये सिर्फ मैं जो चर्चा कर रहा हूँ सभी के लिए है, लेकिन बेसिकली मैं जो परसों पेपर है उसके लिए मैं बोल के चल रहा हूँ इसको। कहता है financial management is nothing essential, तो ये क्वेश्चन भी इतना कैपिटल मिक्स प्रॉफिटेबल इतना मिक्स नहीं है, आ, मतलब कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि होना चाहिए, इसको भी आप बस रीड करके जा सकते हैं। हाँ, एक ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जरूर पढ़ लीजिएगा, मैं मार्क कर देता हूँ।
ये पहला ही चैप्टर चल रहा है अभी। कहता है financial management has the expand in the scope of during the few decades, पिछले कई सालों से बढ़ता जा रहा है, जिसके अंदर बहुत सारे अप्रोचेस है इसमें। तो इसके अंदर जो बढ़ता जा रहा है, तो एक मॉडर्न अप्रोच को एक्सप्लेन करिए, तो मॉडर्न अप्रोच तो ऊपर ही पढ़ लिया, इसके स्कोप वगैरह इसके अंदर हमें बता देना होगा। तो ये जस्ट पढ़ना है। तो इसके अंदर देखो आपको तीन बता दिए हैं, जबकि पूछा सिर्फ मॉडर्न है, लेकिन यहाँ पे तीन एक्सप्लेन किया गया। इसके अंदर जो आंसर गिवन है ना, कुछ बच्चों को पता भी नहीं होता कि आंसर कैसे गिवन होता है, तो मैं बता दूं जो क्वेश्चंस लिखा है, जैसे लिखा है कि 2013 में पूछा गया, 14 में पूछा गया, 15 में पूछा गया, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन नहीं आया। इस क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ था मॉडर्न अप्रोच। हमने क्या करा यहाँ पे, इससे रिलेटेड शायद ये पूछ ले इस बार ट्रेडिशनल, या फिर पूछ ले आपका ट्रांजिशनल, या फिर पूछ ले आपका मॉडर्न, तीनों अप्रोच एक्सप्लेन कर दिया। तो एक ये क्वेश्चन पूरा बंडल बन गया। कभी भी ऐसा मत समझना कि इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा, हम याद कैसे करेंगे, ये तो बहुत सारा हो गया, ये तो बहुत बड़ा हो गया। तो आपको इसमें से टॉपिक्स उठाने हैं, तो उसके हिसाब से चलना है आप, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉर्पोरेट गवर्नेंस इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपका। Explain the concept systematic and, ये सिर्फ एक बार पूछा गया और मैं इसको इंपॉर्टेंट नहीं कह रहा अभी के लिए। हाँ, ऑनर्स वाले एक बार बस रीड करना है, ठीक है ना। और आगे आ जाओ, what do you mean by the business, ये पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। बिजनेस रिस्क, बिजनेस रिस्क में हमारा प्रॉफिट बढ़ सकता है, घट सकता है। फाइनेंशियल रिस्क में मुझे ब्याज देना पड़ सकता है, प्रॉफिट हो या ना हो मुझे ब्याज देना पड़ेगा, तो ये कौन सा रिस्क हो गया, फाइनेंशियल रिस्क। हमारा इस बार प्रॉफिट 10% सोचा था, 8 ही हुआ यार, तो ये कौन सा रिस्क हो गया हमारा, बिजनेस रिस्क। तो उसी के बारे में इसमें बात किया गया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको पढ़ना है। तो देखिए मैं सिर्फ बताता जा रहा हूँ पढ़ना, क्योंकि थ्योरी मैं समझाऊंगा उसके अंदर एक घंटा लग जाएगा एक थ्योरी में, जिसका कोई बेनिफिट है नहीं, आप इजीली पढ़ सकते हैं। हाँ, जो थ्योरी आपको समझ में नहीं आ रहा, फॉर एग्जांपल सर ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा, आपके पास बहुत सारे सोर्सेस हैं इसके, स्पेलिंग या वर्ड समझ में नहीं आ रहा तो आप गूगल करके इजीली देख सकते हैं, फिर भी समझ में नहीं आएगा तो आप भेजेंगे, उसको मैं प्रॉपर एक्सप्लेन करूंगा। फिर मैं रिस्क रिटर्न आपका sol के अंदर है, explain the risk return trade off in the financial decision, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है भाई ये, एक बार पढ़ भी देता हूं। जैसे ये है, क्या कहता है, एवरी फाइनेंशियल डिसीजन, कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन लो, जैसे टू एस्पेक्ट होंगे, कौन से फाइनेंशियल डिसीजन, मुझे इस बार डिबेंचर इश्यू करना है फाइनेंशियल डिसीजन, मुझे बैंक लेना है, मुझे फाइनेंशियल, तो जो भी मैं फाइनेंशियल डिसीजन लूंगा इसके दो एस्पेक्ट होंगे, कौन कौन से, द रिस्क एंड रिटर्न, हमारा रिस्क भी होगा वहां पे और रिटर्न भी होगा। कहते हैं ना more than risk more than gain, तो अगर मैं रिस्क लूंगा तो वहां फायदा भी हमें मिलेगा ही मिलेगा। The risk is turn go together, there is always the conflict between the return, मतलब ये दोनों आपस में मतभेद है कि रिस्क ज्यादा होगा तो रिटर्न कम होगा और रिटर्न ज्यादा हुआ तो रिस्क कम होगा। एंड रिस्क आपका bring into the firm, the risk connect the आपका जो एक्सेप्ट जो हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न है फ्रॉम द इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट से जो भी हमारा रिटर्न होगा उससे कनेक्टेड है। द इन्वेस्टमेंट इक्विटी हो सकता है हमारा, रिस्की है रिटर्न, आपका वेरिएबल रिटर्न हो सकता है। तो ये सारी चीजें इसके अंदर डिस्कस करी गई है कि रिस्क और रिटर्न। तो आपको इसको पढ़ना है। मैं सर्कल जिस पे लगा रहा हूँ और ये, अ, सर्कल लगा हुआ ही मैं पीडीएफ आप सभी को भी शेयर कर दूंगा, इसके अंदर मैं चेंजेस नहीं करूंगा कि पहले जैसा हो। आपको आप जिससे कि वैसे टेन ईयर ले रखा है, आप वीडियो में से देख के आराम से लगा सकते हैं। What do you mean the basic financial decision, how the involve risk return trade off. पहले वाला ही क्वेश्चन आ गया, दोबारा रिपीट हो गया, तो आप ऐसा ना करें, सभी क्वेश्चन को याद करें, एक क्वेश्चन कर लेंगे हो जाएगा। इसके बाद इन्वेस्टमेंट फाइनेंसिंग डिविडेंड डिसीजन और इंटर रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर। वैसे तो investment financing and dividend decision ये जो है ये यूनिट नंबर फोर में भी ये एप्लीकेबल हो सकता है थ्योरी, तो इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंट बोलूंगा कि फाइनेंसिंग डिसीजन क्या होता है, डिविडेंड डिसीजन क्या होता है, कैपिटल, और बाकी कितने टाइप के डिसीजन होते हैं हम ऊपर ही स्टार्टिंग में डिस्कस कर चुके हैं। फाइनेंसिंग में हमें लोन वगैरह लेना नहीं है, इन्वेस्टमेंट में हमें एसेट्स खरीदना है नहीं है, डिविडेंड में हमें डिविडेंड देना है या फिर डिविडेंड नहीं देना, प्रॉफिट में कितना पार्ट देना है वो है। भाई साहब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मुझे ये लगता है और काफी टाइम से आया भी नहीं, एक दो साल मैंने देखा कि नहीं आया, wealth maximisation, wealth all the decision certain got not goal. Wealth maximisation, अब एक होता है हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, एक होता है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। वेल्थ का मतलब होता है कि हमारे शेयर्स की वैल्यू बढ़ना, किसी भी कंपनी का, जैसे कोई भी कंपनी हुआ, इसके वैल्यू को बढ़ाने को वेल्थ बोलते हैं, वैल्यू को। जैसे मान लो मेरी कंपनी के शेयर दस हजार है और मार्केट में रेट चल रहा है मान लो बीस रुपए, तो मेरा जो वैल्यू ऑफ फर्म हो जाएगा वो कितना हो जाएगा सर, दो लाख। लेकिन अगर मेरा शेयर दस हजार हो और मार्केट के अंदर शेयर्स का प्राइस कितना हो जाए तीस रुपए, तो मेरा वैल्यू कितना हो जाएगा तीन लाख। तो इन दोनों एग्जाम्पल से एक बात तो क्लियर हो गया कि भैया हमारा जो वेल्थ मैक्सिमाइज होगा, जब जब शेयर प्राइस बढ़ेगा तब तब मेरा क्या होगा, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। और शेयर प्राइस बढ़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रॉफिट ज्यादा कमाना होगा, डिविडेंड ज्यादा बांटना होगा। तो मार्केट में लोगों को पता चलेगा भाई कंपनी अच्छा कर रही है, तो आपके शेयर का प्राइस ऑटोमेटिकली डिमांड की वजह से बढ़ जाएगा। तो क्या कहता है, the objective of the wealth maximisation provide the framework optimum financial decision making. The term objective is the use to the sense of the goal और डिसीजन आपका certain of three decision financial management, जो कि हमारे तीन डिसीजंस होते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के। It's imply that what relevant is not overall objective, हमें ओवरऑल ऑब्जेक्टिव से मतलब नहीं है ज्यादा, goal of the financial business एक ये हो गया, और एक आपका ऑपरेशनल यूजफुल आपका क्रिएशन क्या रहेगा। आगे कहता है investment and financing and dividend policy, ये भी इंपैक्ट करेगा कि हमारा डिविडेंड पॉलिसी क्या है। अगर हमने डिविडेंड पॉलिसी में डिविडेंड देने का सारा फैसला किया तो शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा। The term objective provide the, the आपका फ्रेमवर्क जो भी होगा is the use to the rather than narrow sense, हम छोटे सेंस में मतलब कि नैरो सेंस में ना सोच के firm should be attempt to achieve with the investment financial and dividend policy decision, दो ही पे। Wealth maximisation decision is also known as a value maximisation और नेट वर्थ मैक्सिमाइजेशन, इस नाम से भी जाना जाता है। वैल्यू मतलब फर्म का value. The worth course action can be आपका जज in the terms of the value of benefit. तो कहानी कहने का मतलब वही सारी चीजें आ जाता है कि क्या क्या मैक्सिमाइजेशन होगा और किस तरीके से होगा। तो आपको आगे भी अभी क्वेश्चंस आएगा थोड़े से इजी लैंग्वेज में, यहाँ पे थोड़ा सा टफ है तो जरूर करेंगे। मैं एक बार इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन करेंगे। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कहता है कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इज नॉट आपका फोरसीएबल। अब कहता है कि वेल्थ में अब जो बिजनेस है ना हमेशा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं सोच सकता। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में क्या होगा भाई, एनवायरनमेंट के अंदर जो भी दिक्कत आ रही है दिक्कत आने दो, कोई दिक्कत नहीं, हम अपना प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं। अगर हम कोई पोल्यूशन फैला रहे हैं सोसाइटी के अंदर, कोई दिक्कत नहीं, प्रॉफिट तो नहीं। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन अगर आप सोचोगे तो आप शॉर्ट टर्म तक टिकोगे, अगर आप वेल्थ मैक्सिमाइजेशन सोचोगे तो आप लॉन्ग टर्म पर टिकोगे। तो उन्हीं के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बताया गया है। कहता है tough of the sole objective, बहुत टफ होता है और इसका ऑब्जेक्टिव होता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का the profit maximisation, but it can not be the sole objective of the firm as there is the direct relation between the risk and profit. Risk has to be balanced with the objective of profit maximization. जो रिस्क, अगर सिंपल सी बात है, रिस्क और प्रॉफिट दो चीजें जैसे ऊपर पढ़ा था इंटर रिलेटेड, तो रिस्क ज्यादा है तो हमारा प्रॉफिट भी ज्यादा होगा, रिस्क और रिस्क कम लेंगे तो प्रॉफिट भी कम होगा, जिस तरीके से कहता है। तो फ्यूचर में तो वो सारी चीजें मैंने जो बताया अभी वही चीजें मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरी के ऊपर बात कर रहा हूँ, ठीक है। फिर से आ गया सर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मार्क कर दो इन दोनों के बीच में, यानी वेल्थ मैक्सिमाइजेशन और प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जो है मुझे लगता है इस बार कि पूछा जाना चाहिए आपके एग्जाम में, तो ये पढ़ के जरूर जाइएगा जो परसों का एग्जाम है। इसमें क्या रिलेशन है, explain the concept of profit maximisation and wealth maximisation, which of the these do you think better आपका गाइड फाइनेंस। तो सर एक्सप्लेन प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन को करोगे, फिर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन करोगे, उसके साथ फिर आगे बढ़ेंगे। तो जितने भी वेल्थ मैक्सिमाइजेशन वाले क्वेश्चन तो पूछे जाएँगे। अगला भी देखो क्या आ गया, wealth maximisation better certain their profit maximisation. तो सेम ही क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन को घुमा के पूछा गया है। तो मैं यहाँ पे भी सर्कल लगा दूं क्योंकि बाद में आप देखोगे ना ये भी इंपॉर्टेंट है, और वीडियो देख के तो आपको पता चल ही जाएगा, ठीक है। आगे आ जाते हैं सर।
अगला question, importance financial decision how it time adjusted, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस रीडिंग लाइक है, रीड करिएगा। पहला चैप्टर इसी में से ही आएगा। Potential play analyst should be into the account of the value of money, cash flow और डिफरेंट, ये पढ़ लीजिएगा टाइम वैल्यू ऑफ मनी। अगर आपने टाइम वैल्यू ऑफ मनी का प्रैक्टिकल कर लिया है तो ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, और अगर आपने प्रैक्टिकल नहीं करा है तो थ्योरी जरूर पढ़ लीजिएगा। दोनों में से एक तो करना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि इसमें चॉइस आ जाती है कई बार, ठीक है। इसके बाद एजेंसी आ गया, ये पहला चैप्टर खत्म। तो पहले चैप्टर में जितने क्वेश्चंस यहाँ लिखे हुए हैं सिर्फ उनको आप अच्छे से करके जाइए, एक बार बुक में से बस हेडिंग हेडिंग देख के जाइएगा। पहला चैप्टर जब आप कर लेते हैं तो आपके सात से आठ नंबर, दस नंबर तक इवन दो फिक्स हो जाता है। तो जो बच्चे कह रहे हैं कि सर हम पास नहीं हो सकते, तो पहला पॉइंट आपके दस नंबर तो यहाँ से बन गए, ठीक है। अब आ जाते हैं sir capital budgeting. Capital budgeting के अंदर हमें इतना ज्यादा फोकस नहीं होना कि हम अगर जिसने प्रैक्टिकल कर लिया, क्योंकि देखा आपने उसमें दोनों प्रैक्टिकल ही प्रैक्टिकल आता है, थ्योरी आने के चांसेस क्या हो जाते हैं कम। फिर भी इसमें से कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो मैंने मार्क करके डाल दिया है और मैं बताता जाता हूं। पहला point, define the cash flow. Cash flow कौन से होते हैं सर? एक इनफ्लो होता है, एक आउटफ्लो होता है। How different from the profit? Profit से अलग क्यों होता है? क्योंकि प्रॉफिट में तो डेप्रिसिएशन भी माइनस हो जाता है, लेकिन कैश फ्लो में डेप्रिसिएशन माइनस नहीं होता। Explain the superiority cash flow investment decision making. Investment decision में कैसे कैश फ्लो, क्योंकि कैश फ्लो के बेसिस पे हम नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं और नेट प्रेजेंट वैल्यू पे ही फैसले लिए जाते हैं कि एसेट्स को खरीदा जाएगा या फिर नहीं खरीदा जाएगा। तो ये पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे बन गया जो कि आपको लिखना है और यही सारी बातें लिखा हुआ है। What is the capital budgeting? Capital budgeting का मतलब होता है कि हम एक फाइनेंस डिसीजन लेते हैं कि वहां पे हमें उस एसेट्स को या उस इन्वेस्टमेंट को करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। Capital budgeting decision irrelevant, do you agree? Comment. Capital budgeting decision are irrelevant? नहीं सर, ये रेलेवेंट है, ये इररेलेवेंट नहीं है। This decision may be related to the expansion of diversification, replacement या फिर मॉडर्न फिक्स एसेट्स को करने के काम आता है। तो ये थ्योरी है। राइट, शॉर्ट नोट इंक्रीमेंटल, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे आ गया हमारा focus on the cash flow. तो बस एक बार रीड मारना है क्योंकि इसमें से प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूरा आना है। ऑनर्स के अंदर चांसेस भी बनता है कि पूरा प्रैक्टिकल, अभी पेपर भी दिखाया पूरा प्रैक्टिकल। एक क्वेश्चन ये है, ये पांचवा क्वेश्चन इसमें से जरूर कर लेना। इस टेक्निक पे से एक क्वेश्चन अगर आपका मान लो तो कोई तो अगर किस्मत अच्छी रही तो ये थ्योरी आ सकता है आपका। क्यों आ जाएगा ये? क्योंकि इसके अंदर सारे टेक्निक्स पूछे गए हैं और सारे टेक्निक्स को एक्सप्लेन करिएगा। पे बैक पीरियड क्या होता है, एवरेज रेट रिटर्न क्या होता है, नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स क्या होता है, इंटरनल, ये सब होते क्या है आपको फॉर्मूले भी पता है, उसी फॉर्मूले को लिख के एक्सप्लेन किया गया है, तो इंपॉर्टेंट है। पे बैक पीरियड जितने टाइम में हमारे पैसे मिल जाए, एवरेज रेट ऑफ रिटर्न कितना प्रॉफिट में मिलेगा, नेट प्रेजेंट वैल्यू के हमारा आज प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स कितना प्रॉफिट कमाएंगे, तो ये सारी चीजें यहाँ पे है।
कैपिटल बजटिंग में और मुझे नहीं लगता कि ज्यादा कुछ करना चाहिए, ये थोड़ा बड़ा है क्योंकि हर, हर टॉपिक के ऊपर बनाया गया है, ठीक है। दूसरे चैप्टर में से ज्यादा थ्योरी पे फोकस ना करें, बेटर है। कहीं कोई बच्चा थ्योरी लेके बैठ जाए और सारा टाइम उसमें निकाल दे और टाइम खराब हो जाए। Briefly explain the evaluate payback period method, technique क्या है पहले ही हम कर चुके हैं, क्वेश्चन आया हुआ है, अगर वो उस क्वेश्चन को कर लेते हो तो इस क्वेश्चन को करने की कोई आवश्यकता नहीं है। पेबैक पीरियड क्या करता है पहले ही पढ़ चुके हैं, यही आप लिख के आओगे। आपका despite the belongings to the payback period क्या होता है, नहीं होता है, वो सारी चीजें यहाँ पे। बस आपको एक बार थ्योरी पढ़ना है कि आपने हाँ हाँ हाँ, कई बार एक क्वेश्चन को ना हमें बार बार आ रहा है तो हमें लिखना पड़ता है अलग अलग तरीके से। वाइल इवेल्युएटिंग सिंगल प्रोजेक्ट, एक ये करिएगा, इसमें से एक ये क्वेश्चन बन सकता है आपका एनपीवी आईआरआर कि किस तरीके से हमारा हेल्प करता है। कहता है वाइल इवेल्युएटिंग सिंगल प्रोजेक्ट, यानी एक ही प्रोजेक्ट है विद आपका conventional cash flow, both NPV IRR method identical decision explain. कैसे लेंगे एक्सप्लेन, तो जब हमारा एनपीवी पॉजिटिव होगा तो हम ले लेंगे, और आईआरआर जब हमारा कम होगा, आ, मतलब कि जितना ज्यादा हमारा आईआरआर होगा फिर हम फैसला ले लेंगे उसके फेवर में। तो वही चीज बताया गया देखो कि आईआरआर ज्यादा होगा डिस्काउंटिंग रेट से, एनपीवी जीरो रहेगा, एक्सेप्टेड होगा। आईआरआर हमारा क्या होगा, बराबर होगा, एनपीवी जीरो होगा तो इनडिफरेंट, मतलब करो भी नहीं भी करो। आईआरआर हमारा कम हुआ, एनपीवी हमारा माइनस में हुआ तो रिजेक्ट कर देंगे। दोनों चीजें इस तरीके से फैसले लिए जाएँगे। तो ये हमारा ना दूसरा चैप्टर ज्यादा इतना है नहीं, जो टेक्निक्स बताएँ वो कर लेना, बस ये है। आ जाइए सर तीसरा कॉस्ट, इसमें से थ्योरी जरूर पूछा जाएगा और इसमें से हमेशा अटपटा थ्योरी पूछा जाता है, ठीक है ना, जो गिवन है हमेशा अटपटा होता है। सर री एग्जाम वाले बच्चों के लिए पेपर सॉल्व कर दें, मेरा डाउट है कैपिटल बजटिंग में। ओके, तो डाउट है, डाउट वाले नंबर पे भेजिए। और अभी मैं कहूँगा परसों एग्जाम है तो एक दो दिन प्रोग्राम वाले बच्चों के थोड़े स्लो डाउट हो सकते हैं, ऑनर्स वाले बच्चों के हम जल्दी जल्दी डाउट सॉल्व कर रहे हैं क्योंकि उनके एग्जाम आ रहे हैं, ठीक है। सर इसके अंदर से थोड़ा अटपटा क्वेश्चन आता है, सबसे बड़ा चैप्टर है, इसमें आप मान के चलो सात नंबर का या सात नंबर की थ्योरी फिक्स है, जो यूनिट वन किया वहाँ से दस और यहाँ से सात नंबर की थ्योरी फिक्स है। कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग क्या होता है, सेम कॉस्ट ऑफ इक्विटी, बिल्कुल कॉस्ट ऑफ इक्विटी का ही रेट लगता है आपको, डब्ल्यू ए सी सी क्या होगा। कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग क्या होता है, जो प्रॉफिट में से हिस्सा हम बचा लेते हैं। तो कहता है कि earning generated by the company are generally distributed among the equity shareholder dividend. However, the entire earning not distribute and part of the retained by the company, then such retained earning is available for the reinvestment with the company related earning. और इसके आगे क्या कहता है sir, the share holder equity same. तो जो मैंने बातें बताई वही चीजें लिखी हुई है, और आपको ये चैप्टर इस, इस थर्ड यूनिट के थ्योरी को करने के लिए प्रैक्टिकल आना बहुत जरूरी है, तब जल्दी समझ में आ जाएगा। जैसे कि मैंने अभी एक बार में आपको समझा दिया।
तो सर क्या इंपॉर्टेंट है ये? आप रीड करेंगे, इंपॉर्टेंट इतना नहीं है जितना कि मैं अभी दूसरे क्वेश्चन पे जिसको बोलूँगा पक्का कर लेना। State different approaches calculation of the cost of equity. ठीक है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी के लिए कौन कौन से डिफरेंट अप्रोचेस है? डिविडेंड अप्रोच है, कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग है, बस एक रीडिंग वाला चीज है, इसमें ऐसा नहीं है। और बीच बीच में देखो ये फॉर्मूले है ना, तो ये फॉर्मूले आप लिखो वेदर नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप एक्सप्लेनेशन पे फोकस करना। Cost of existing share capital and the fresh issue of the always same, कहता है एग्जिस्टिंग शेयर कैपिटल पे एंड फ्रेश इशू पे कैपिटल पे सेम, तो रीड इंपॉर्टेंट नहीं है, रीड करना है। कहता है explicit implicit cost of capital, ये भी जस्ट एक रीड करना है आपको। एक्सप्लिसिट क्या होता है, जो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। As there is no explicit cost of retain earning there fund, बस एक रीड मारना है, जो इंपॉर्टेंट होगा बता दूँगा। Market weighted value book value, कहता है market value and weighted are superior to the book value, इसको पढ़ लीजिएगा सर, इसको पढ़ेंगे क्योंकि ये पूरा का पूरा है। बोलता है जो डब्ल्यू ए सी सी निकालते हैं मार्केट वैल्यू सुपीरियर होता है बुक वैल्यू से, तो बिल्कुल सही बात है। मार्केट वैल्यू हम करंट वैल्यू पे कैलकुलेट कर रहे हैं और बुक वैल्यू वाले तो भैया वो वैल्यू हो भी सकता है, नहीं वैल्यू हो सकता है, तो करेक्ट है ये, तो प्रैक्टिकल है, बस रीड करना है, याद बिल्कुल भी नहीं करना कि भाई इसको पूरा रट रहे हो। Does the firm tax rate affect the cost of capital, what do you agree? Only reading करना है कि कैसे केडी को ये इफेक्ट करता है, वो चीजें बताना है, ठीक है। Explain in the brief weighted average cost of capital and why, only read करना है इसको। The preference share capital generally lower than cost of, इसे याद कर लीजिएगा सर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है cost of preference share capital generally lower than the cost of equity. कहता है कि जो प्रेफरेंस शेयर का जो कॉस्ट होता है ना इक्विटी से कम होता है। देखो प्रेफरेंस शेयर का तो एक फिक्स रेट होता है, मान लो क्या हो गया हमारा दस परसेंट, लेकिन इक्विटी का ऐसा रहता है कि कभी दस भी हो सकता है, कभी आठ भी हो सकता है और कभी बीस भी हो सकता है। कहता है the cost of preference share is generally lower, तो बिल्कुल अब दोनों एस्पेक्ट बताने का सर ये लोअर नहीं होगा, कभी ज्यादा भी कभी कम भी। कहता है कि the preference share capital is the different from the equity capital account to basic features. क्या फीचर्स है ये बता दीजिए इस पर। डिविडेंड पहले से फिक्स कहता है the preference share are the entire receive dividend at the fix rate और in case of the liquidation the company preference share को पहले पैसा दिया जाएगा। पहले हमने उसके फीचर्स को एक्सप्लेन कर दिया। इसके बाद क्या कहता है, therefore cost of preference share is term fix rate dividend and the preference share dividend payable only when the sufficient profit available होगा and the company want to pay dividend if the equity share holder also, और जो इक्विटी शेयर होल्डर में तो प्रॉफिट होगा तब भी पे कर सकते हैं, नहीं। In other words the equity share holder entitled to the receive dividend only when the preference share holder have been the paid, जब उसको पेमेंट होगा उसके बाद ही मिलेगा। और डिविडेंड आर फिक्स रेट, जो कि डिविडेंड फिक्स रेट से होता है। Equity share holder bear maximization risk in the terms of the payment of the dividend and the repayment of the capital liquidation due to the very fact that the cost of equity capital more than the आपका प्रेफरेंस शेयर। तो भैया इक्विटी शेयर वाला मालिक ही होता है, उसके हिसाब से रहेगा।
What do be the trading equity, बस रीडिंग करना है, बहुत पुराना क्वेश्चन है, पूछे जाने का कोई ट्रेंडिंग में चल नहीं रहा। ट्रेडिंग इक्विटी ये भी नहीं करना सर। अगला क्वेश्चन है डिफाइन लीवरेज, एक ये कर लीजिएगा। लीवरेज क्या है पता है आपको, डिफरेंट टाइप ऑफ लीवरेज, वही degree of operating leverage, degree of financial leverage, ये सारा पढ़ना है, ठीक है ना, जो कि आपको फॉर्मूले के साथ एक्सप्लेन करना है। आ जाइए डिफरेंट लीवरेज, तो what is the major purpose operating leverage and different form of leverage, ये बस discuss between the operating leverage, financial leverage, एक बार वो पढ़ लेंगे तो आप ये क्वेश्चंस कर सकते हैं। What do you agree by the combined leverage, अगर वो कर लिया तो ये कर सकते हैं, बस रीडिंग करना है। होममेड लीवरेज एक बार आया हुआ है ये। Must finance manager keep the mind and the degree of financial leverage, leverage में बस आप पहला ही क्वेश्चन करिए, बाकी को रीडिंग कर लीजिए। It is true the when find, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं बताता जा रहा हूँ जिस पर मार्क कर दूंगा। एक ये करिए आप, जो इंपॉर्टेंट है, रीडिंग सबको करना है जो इंपॉर्टेंट है। What is the EBIT EPS analysis, how different from the leverage, EBIT EPS क्या है और किस तरीके से ये अलग है। मैं वो क्वेश्चन टिक कर रहा हूँ जो मोस्ट एक्सपेक्टेड है, ठीक है। अब जितने भी अप्रोचेस हैं, इन अप्रोचेस को मुझे अलग से बताना है। परसों पेपर है, कल मैं एक बार समझा दूंगा, पहले एक बार आप पढ़ लीजिएगा, कल मैं इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना दूंगा। जितने अप्रोचेस हैं उन अप्रोचेस के अजम्पशंस पूछे जाएंगे। जैसे इसमें क्या कहता है सर, कॉर्पोरेट टैक्स रेट नहीं एग्जिस्ट करता। काफी बच्चों का है सर आपने वी जो बताया ना वो बताया एक जगह पे तो ईबीआईटी वन माइनस में टी और डिवाइडेड बाई के ओ, कई जगह पे आपने ईबीआईटी लिखा है। तो भैया होता ईबीआईटी है क्योंकि यहाँ पे कॉर्पोरेट टैक्स नहीं होता, लेकिन कई बार क्वेश्चन में टैक्स अगर आ गया तो उसको उसके हिसाब से करके चलना होगा। आ जाइए सर आगे, कहता है discuss the relationship between leverage and cost of capital. Leverage और कॉस्ट ऑफ कैपिटल के बीच में डिस्कस करिए as per the net income approach. तो ये भी इंपॉर्टेंट है, जितने भी अप्रोचेस हैं सारे के सारे आपने करने हैं, अप्रोच कोई मत छोड़िएगा, एक अप्रोच जरूर पूछ लेगा। इसमें नेट इनकम अप्रोच ये भी पढ़ना है, ये भी नेट चौबीस भी इंपॉर्टेंट है। Comment utility of the income approach ये भी पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है। अजम्पशन ट्रेडिशनल अप्रोच ये भी पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है। जो मैं बोल रहा हूँ पढ़ना इंपॉर्टेंट है उसको मार्क कर लीजिएगा। एक्सप्लेन ट्रेडिशनल ये भी इंपॉर्टेंट है, यानी अप्रोचेस वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। एमएम अप्रोच इसको तो मैं कर देता हूँ सर, इसमें दो तीन क्वेश्चन बनते हैं तो मैं तो इंपॉर्टेंट देखो लिख भी रहा हूँ एमएम का। तो एक ये हो गया, एक ये एमएम का हो गया। क्या कहता है sir, how does the cost of equity capital have the traditional theory and MM approach. कहता है किस तरीके से बिहेव करेगा ट्रेडिशनल। अब एमएम अप्रोच के हिसाब से क्या बोलता था कि भैया वैल्यू ऑफ फर्म पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता। एक भी ट्रेडिशनल अप्रोच के अंदर कुछ थोड़ा सा अलग था कि यहाँ पे इक्विटी नहीं रहेगा या फिर यहाँ पे केओ हमारा नहीं बढ़ेगा, तो काफी सारी चीजें थी यहाँ पे जिसको मैं अलग से भी एक बार कंपेरेटिव वीडियो बना दूंगा इन पे, और मैं अभी सिर्फ पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ। एमएम ये भी देखिएगा।
डिफरेंट ईपीएस, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, बत्तीस नंबर, बस ये खत्म हो जाता है। डिविडेंड डिसीजन पहले ही ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ डिविडेंड डिसीजन के, डिविडेंड डिसीजन के क्या क्या थ्योरी है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसमें से एक थ्योरी एक प्रैक्टिकल आएगा, ठीक है, सात नंबर का। What do you mean by the आपका स्टेबिलिटी डिविडेंड क्या होता है, पहले आप देखेंगे चैप्टर में जाके तो मैंने पूरा बता दिया था स्टेबल डिविडेंड कौन सा होता है जो फिक्स देते हैं। तो मैं क्वेश्चन पे इंपॉर्टेंट कर रहा हूँ और वीडियो पूरा मैंने जब चैप्टर खत्म किया था तो ये पूरा बता दिया था, तो उस फोल्डर में जाइएगा डिविडेंड वाले में, वहां पे आपको ये पूरा का पूरा थ्योरी एक्सप्लेन्ड मिल जाएगा, क्योंकि उस टाइम एक डेढ़ घंटे में ये पूरा चार्ट वगैरह सब समझाया था और ये पूरा चैप्टर करवाया था, तो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ सिर्फ अभी पढ़ने के लिए। व्हाट इज स्टॉक डिविडेंड, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, मैं मार्क कर देता हूँ। बोनस एंड शेयर्स ये भी बताया था, बोनस क्या होता है, स्प्लिट क्या होता है, शेयर्स स्प्लिट क्या होता है, बोनस स्प्लिट क्या होता है, इसमें भी पढ़ना है। फैक्टर है एक हमारा, फैक्टर अफेक्टिंग ये है कि कौन सा है, what is the mean by the indifference level, ये इंडिफरेंस लेवल हालांकि यहाँ का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन आप इसको पढ़ लीजिएगा। ये हमारा है कहीं और का, किसका, यूनिट थर्ड का। Dividend payment explain how affect shares value. एक ये, आ, एक वॉल्टर है, एक गॉर्डन है। वॉल्टर के प्रैक्टिकल नहीं आएंगे लेकिन थ्योरी आएंगे। Explain Gordon model dividend decision, what is the assumption, क्या क्या अजम्पशन है, और ये पूरे थ्योरी मैंने बताया हुआ है मेरे, मेरे हिसाब से पहले, ठीक है। एक इसमें ना क्या क्या डिविडेंड के फैक्टर अफेक्ट करते हैं ये जरूर पढ़ लीजिएगा। क्या फैक्टर अफेक्टिंग द, यहाँ पे मिला नहीं है, कहीं पीछे होगा। फैक्टर क्या अफेक्ट करते हैं डिविडेंड पॉलिसी को, बुक में मिल जाएगा आपको, ये थ्योरी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, बुक में आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। तो डिविडेंड का इतना है नहीं। तो ये जो चार चैप्टर है इसमें थ्योरी है, पांचवें चैप्टर में से पहले तीन चैप्टर में से प्रैक्टिकल आने के चांसेस बनते हैं और बाकी के चैप्टर में से प्रैक्टिकल नहीं आते, थ्योरी आते हैं। पहले तो ऐसा था कि इन चैप्टर में से सिर्फ थ्योरी आता था, लेकिन अब प्रैक्टिकल आने लग गया है। Working capital discuss the different approaches, पूरा डिटेल में कराया गया कौन कौन से अप्रोचेस होते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा हो गया है। तो मैं इस पे इंपॉर्टेंट थ्योरी ऑलरेडी करा चुका हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर ये, प्रैक्टिकल नहीं आए तो थ्योरी आएगा इसमें से, कुछ ऐसा नहीं है जो कि ये बार बार करना पड़ता है। अच्छा चलो, ये इंपॉर्टेंट है सर।
आ जाइए, liquidity profitability compare the finance manager, liquidity and profitability compare goods of the finance manager of the comment. ये वैसे इस चैप्टर का क्वेश्चन ही नहीं है सर, ये चैप्टर क्वेश्चन है फर्स्ट का कि liquidity and profitability are comparing goods of the finance manager, तो ये इसका नहीं है कि फर्म शुड बी, तो इसको रीड करिएगा, इस चैप्टर का है ही नहीं। देखो अभी भी जो है वर्किंग कैपिटल कैश मैनेजमेंट, इसमें से 99% है थ्योरी होगा, और थ्योरी कौन सा और वाला होगा, अभी दो चार पेपर भी दिखाऊंगा, और वाला होगा, तो ये क्वेश्चन रेलेवेंट नहीं है इतना। Discuss various factor determine the cash needs of the firm, factor ये कर लीजिएगा, एक ये फैक्टर वाला क्वेश्चन पूछा जाता है। Explain the short cost relation नहीं पूछा जाता भाई, एक बार आ गया था। Explain the technique of the adopt the controlling cash flow नहीं पूछा जाता भाई। एक्सप्लेन द, ये एक ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, इसमें ईयर नहीं डला हुआ, मैंने सॉल्व किया है इस क्वेश्चन को, मुझे याद है। मोटिव, ये एक motive holding most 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 important है, शायद इस बार भी आ जाए। Different between the permanent working, देखो फिर से वर्किंग कैपिटल आ गया ये, ठीक है, वर्किंग कैपिटल, तो ये परमानेंट और ये इंपॉर्टेंट है, बाकी इसमें से तो प्रैक्टिकल आएगा। Various source of working capital, तो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, आपको रीड करना है। प्रॉपर मैनेजमेंट क्या है, define the float and distinguish between the payment and collection, important question, ये है हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए फ्लोट क्या होता है, distinguish between the payment of float and the collection float, what is the objective of the float. अगला कहता है कि proper management of the float can be reduce the cash requirement of the business. कहता है management of the float, float का मतलब when the firm issue cheque, cheque जब इशू कर देता है, it's reduce the bank balance in the books. जैसे ही मैंने चेक इशू किया तो मैं, मेरा बैंक बैलेंस क्या होगा, कम हो जाएगा। The balance the bank book however is not reduce till the payment made. अब जैसे हम बैंक बुक की बात करें, बैंक के अंदर से पेमेंट माइनस नहीं हुआ, लेकिन हम चेक इशू करके अपने कैश बुक के अंदर बैंक कॉलम में से माइनस कर देते हैं। The amount of the cheque issue by the firm but not paid by the bank reflect in the payment float. उसको क्या बोलते हैं, पेमेंट फ्लोट में है कि जैसे मान लो मैंने चेक दे दिया, मैं तो अपने पास माइनस कर दूंगा, लेकिन ये पेमेंट निकलेगा तीन दिन के बाद, तो पेमेंट क्या हो रहा है, फ्लोट हो रहा है रास्ते में, तो इसको हम बोलते हैं पेमेंट फ्लोट जो भी है। When the firm receive the cheque and deposit with the bank, firm increase the bank balance. हमने तो इंक्रीज कर दिया अपना कैश बुक, लेकिन the balance of the bank book, यानी सिंपल सी बात है भाई, चेक का पैसा आना था और आया नहीं, एक दो दिन में आएगा, तो इसे फ्लोट का नाम दे दिया हमने, ठीक है ना, इसको किसका नाम दे दिया हमने, फ्लोट का नाम दे दिया। तो ये है एक, और भैया ये क्वेश्चन तो इनमें से एक क्वेश्चन तो आएगा ही।
सर आपका लॉक बॉक्स सिस्टम क्या होता है? लॉक बॉक्स सिस्टम होता है, ये बहुत पुराने हैं, अब नए नहीं है, बहुत पुराने ट्रेडिशनल टाइम के हैं। इस टाइम वैल्यू टीवीएम कंप्लीट, बिल्कुल complete. Sir number of doubt share किए हैं सर मैंने, इस उस नंबर पे डाउट सॉल्व किए हैं ओझा, ठीक है। मंडे अभी तक रिप्लाई नहीं है। कुछ एक डाउट मुझे ही देखना, मैं देख के फिर मैं करूंगा। आपका ऑनर्स है प्रोग्राम है ये बता दीजिएगा, ठीक है। लॉक बॉक्स सिस्टम क्या होता है, पहले ना चेक हमें जैसे कि मान लो किसी से चेक लिया तो बैंक के अंदर ना हर जगह चेक डालने का जगह नहीं होता था, मतलब कि ड्रॉप बॉक्स नहीं बना होता था, तो हमें बैंक वाले को स्पेशल पैसे देके या हमें चेक दूसरी जगह देने जाना पड़ता था। तो बैंक वालों ने एक फैसिलिटी लेके आए कि एक बॉक्स बना दिया, बोला यहाँ चेक दे दो और आपका कोई सा भी स्टेट का चेक हो, स्टेट वाइज भी अलग-अलग चेक होते थे। अब तो सारा सिंपल ऑनलाइन हो गया तो चेक का मतलब है ही नहीं। तो इससे उनका क्या होता था, ये चेक इसमें डाल देते थे जिससे कॉस्ट उसकी क्या हो जाती थी, कटिंग हो जाती। तो एक तरीके से ड्रॉप बॉक्स ही होता है, ठीक है। इसके बाद कॉन्सेंट्रेटिंग जो आपका होता है, कॉन्सेंट्रेटिंग क्या बैंकिंग, कॉन्सेंट्रेटिव बैंकिंग क्या होता है, the firm which the customers locate to the various place, customer बहुत सारे प्लेस पे होता है, choose some of the place की कलेक्शन। अब की कलेक्शन के लिए क्या करते हैं वो, centre and the open up the collection centre such place, this help to the customer visiting the collection centre located. यानी सर कहने का मतलब है, देखो जैसे ये बैंक है, एक ही बैंक है, अब हर जगह बैंक खोलना थोड़ा मुश्किल है, उसने क्या करे छोटे छोटे सेंटर बना दिए, जैसे मिनी बैंक है तो अपने छोटे मोटे काम आप जैसे आधार केवाईसी वगैरह करना हो तो जाके छोटे जो मिनी बैंक खोल के बैठते हैं ना, जैसे एसबीआई हो गया, वहां पे करेक्शन वगैरह थोड़ी बहुत चीजें करा सकते हो, तो उसी को हम बोल रहे हैं कि क्या है, ठीक है। लॉक बॉक्स ऐसे ही हमारे हेल्प के लिए खोला गया था कि in this attempt the have the proper and efficient control हो जाए कैश के ऊपर, part cash management, the firm has the various method. पहले कैश का पैसा जल्दी मिलता नहीं था, on such method the expenditure the recover of the lock box system in ordinary case for the firm having the operation of the various cities. बहुत सारे सिटीज में होते थे ये। पहले बड़ा मुश्किल होता था चेक का पैसा ना, हमके कोई चेक देता था तो 20-20 दिन एक एक महीने तक चेक का पैसा फंस जाता था, इतने बैंक को ब्याज देना होता, तो इस सबसे बचने के लिए बोला था। कैश बजट क्या होता है, इनफ्लो और आउटफ्लो को हम क्या करते हैं माइनस प्लस करके एक मिनिमम बैलेंस निकालते हैं। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। एक ये भी है भाई साहब, ये जो है लास्ट में हमने कैश उसमें करा था, इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, बॉमिल मॉडल, ठीक है, कैश मैनेजमेंट का, जिसके अंदर ये फॉर्मूला लगाया था उसको इस हिसाब से हमने किया था। जहां पे क्या होता है हमारा दो चीजें इक्वल हो जाता है, क्या क्या इक्वल हो जाता है सर, जो हमारा एक्सपेंस होता है, क्या कहता है optimum conversation the cash withdrawal which cost latest, मतलब जहां पे हमारा विड्रॉल का और डिपॉजिट का जो हमारे खर्चे होते हैं बैंक के अंदर वो ऑप्टिमम हो जाता है, तो उसको बोलते हैं हम। जैसे कि देखो यहाँ पे क्या है, ऑप्टिमम कैश बैलेंस है, इसे बॉमिल मॉडल बोला जाएगा, जहाँ पे total cost, holding cost, transaction cost सबको मिला के यहाँ पे होगा तो इसे बोला जाएगा। एक ये भी साहब अभी तो फिलहाल मैं लगा देता हूँ, ठीक। मिलर और मॉडल, इसके बाद आ जाओ रिसीवेबल मैनेजमेंट। वैसे रिसीवेबल मैनेजमेंट है, ये क्वेश्चन गलत शिफ्ट हो गया ऑपरेटिंग साइकिल का, तो ये ऑपरेटिंग साइकिल का डाल दीजिएगा। What do mean by the operating cycle, important है, करना है। व्हाट इज द आपका एडिटेड क्रिएटेड क्रेडिट पॉलिसी क्या होता है और क्यों करते हैं, ये देख लीजिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता इसमें से क्वेश्चंस जो है प्रैक्टिकल पूछा जाएगा, थ्योरी आने के चांसेस ही हैं। और थ्योरी अगर आप इस चैप्टर के छोड़ भी देते हो, मेरी बात समझना पहले, तो आप उसका प्रैक्टिकल तो कर ही रहे हो। मैं तो थ्योरी जो बच्चा डर रहा है प्रैक्टिकल हो ही नहीं रहा इस यूनिट से, तो वो सिर्फ थ्योरी पे फोकस करे इस यूनिट के, ठीक है। व्हाट आर द बेनिफिट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है इतना। इन्वेंट्री, इसमें से एक क्वेश्चन आएगा कि short note on stock out, important है, स्टॉक आउट मार्क करिएगा, मैं मार्कर से कर ही देता हूँ, मार्क करिएगा। और मैं अगेन कह रहा हूँ सबके लिए नहीं है, कोई बच्चा सोचे यार सर मैं कितना पढ़ूँगा ऐसे। What are the benefit of the inventory, discuss ABC analysis. ABC analysis पहले भी डिस्कस किया, बाकी मैं कल वीडियो डाल दूँगा। एबीसी एनालिसिस पे क्या होता है, आ, मतलब हम स्टॉक को ना बेसिकली तीन कैटेगरी में बांट देते हैं। एक जो सबसे महँगा स्टॉक होता है उसको ए कैटेगरी में रखते हैं, उससे थोड़ा सा सस्ता स्टॉक बी कैटेगरी में, और जो सबसे सस्ता स्टॉक उसे सी कैटेगरी में। ए कैटेगरी के अंदर क्या होता है, महँगा स्टॉक होता है छोटा, जैसे मान लो गोल्ड है तो कम आएगा और इन्वेस्टमेंट ज्यादा लगेगा। बी कैटेगरी में दोनों बराबर, इन्वेस्टमेंट भी उतना ही और स्टॉक भी। सी कैटेगरी के अंदर सामान तो इतना सारा आ जाएगा, मान लो रुई खरीद लिया आपने तो सामान इतना सारा हो गया और इन्वेस्टमेंट क्या लग गया, थोड़ा सा लग गया। इसके ऊपर प्रॉपर वीडियो बना हुआ है, मैं चेक कर लूँगा डाला या नहीं डाला, नहीं डाला होगा तो मैं डाल दूँगा। बेसिक बेसिकली ये कॉस्ट के अंदर पूछा जाता था। ये ईओक्यू कहाँ इक्विवेलेंट होता है, ये सारा चीजें ईओक्यू के अंदर से थ्योरी आएगा। अब प्रैक्टिकल स्टार्ट हो गया, अब समझिएगा। अभी तक जो मैं अगर मैं बताऊँ तो कुछ बच्चे ना कंफ्यूज हो भी रहे होंगे और सोच रहे होंगे सर क्या करना है नहीं करना है, बताइए। अब देखो हमारा तीस नंबर का क्या है सर, तीस नंबर का यहाँ पे देखा जाए तो थ्योरी है, करेक्ट। तीस नंबर में आप चैप्टर वन तो छोड़ ही नहीं रहे हो, तो चैप्टर वन में से सात नंबर का थ्योरी हो गया। चैप्टर टू ओवरव्यू लेके जाना है, ठीक है, चैप्टर टू में से थ्योरी आ भी सकता है नहीं भी आ सकता। और जो यूनिट थ्री है उसमें से एक सात नंबर का थ्योरी आ जाएगा। यूनिट फोर है उसमें से भी चांसेस है भी और नहीं भी सात नंबर का, तो सात या इक्कीस हो गए। और यूनिट फाइव है जो, यूनिट फाइव में से आपका एक तो प्रैक्टिकल का पोर्शन रहेगा, उसके और में सारा का सारा थ्योरी रहेगा, ऐसे बनने वाला है। तो अगर आपने प्रैक्टिकल पोर्शन कर लिया है तो थ्योरी पे आप टेंशन ना दे। तो प्रैक्टिकल अगर आपने क्या वर्किंग कैपिटल कर लिया, ऑपरेटिंग साइकिल कर लिया तो, और रिसीवेबल मैनेजमेंट, तो थ्योरी छोड़ भी देंगे तो आपका चल जाएगा काम इसमें, ठीक है। अब आ जाते हैं सर हम पेपर की बात कर लेते हैं। मैंने अभी आपको पेपर दिखाया एक, और भी कुछ पेपर देख लेंगे तो थोड़ा सा हमें आइडिया हो जाएगा। लास्ट का पेपर, ये पेपर देख लिया हमने, कितने थ्योरी आया था, क्या क्या क्वेश्चंस आया था।
ये है हमारा दिसंबर दिसंबर प्रोग्राम बाईस, ये बाईस का पेपर है ना। अच्छा ये प्रोग्राम का है, ऑनर्स वाले, ऑनर्स वाले टेन ईयर में होगा। चलिए ऑनर्स का नहीं है, ये है प्रोग्राम का आई गेस, ये भी प्रोग्राम का है। तो प्रोग्राम का कोई बात नहीं, अब देख लीजिए दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बाईस में प्रोग्राम के अंदर क्या आया था आपका, सिक प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जो हमने अभी पढ़ा, और वेल्थ मैक्सिमाइजेशन। अगर वो क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट लगाया, आपने करा हो तो आपका हो गया भैया आठ नंबर पक्का। और दूसरा भी क्या आया हमारा टाइम वैल्यू, तो पंद्रह नंबर पूरे पक्के हो जाते हैं इस हिसाब से। अब इसका जो ए पार्ट है वो क्या है, cash flow occurring the different point of the explain the, ये हमारा इससे आ गया पहले वाले चैप्टर से, ये आ गया टाइम वैल्यू ऑफ मनी। अब दूसरे चैप्टर पे आ जाओ सर, दूसरा क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन प्रैक्टिकल है, इसके और में भी देखो पूरा क्वेश्चन क्या है, एक पार्ट आ गया discuss the conflict ranking NPV head IRR technique, NPV को बता दो, आईआरआर को बता दो, क्या कॉन्फ्लिक्ट होता है, किस तरीके से हम डिसाइड डिसीजन लेते हैं वो, और इसका ये बी पार्ट, ये थ्योरी आ गया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन पता है किससे आएगा, थर्ड यूनिट से, कॉस्ट ऑफ कैपिटल वगैरह से। देखो ईपीएस आ गया तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन, डेप्ट generally lower than the cost of equity, debt हमारा सस्ता होता है कॉस्ट ऑफ इक्विटी से, पढ़ लीजिएगा। मैंने प्रेफरेंस शेयर को तो बता दिया, ये भी सस्ता होता है, इसको भी पढ़ लीजिएगा। ये आ गया एक थ्योरी और उसमें चिपका दिया एक छोटा सा प्रैक्टिकल, बहुत सिंपल सा प्रैक्टिकल। अब ये क्वेश्चन हो गया। इसके और में आ जाइए, और में आ जाइए ए पार्ट थ्योरी कि what is the trading on the equity detail, और एक छोटा सा क्या आ गया हमारा, छोटा सा आ गया हमारा एक प्रैक्टिकल। चलिए सर ये तो हो गया हमारा खत्म। अब आ जाइए सर चौथे क्वेश्चन पे, मार्केट प्राइस ये वही चल रहा है। चौथा question, evaluate net income approach. देखो चौथा क्वेश्चन भी अप्रोच में से बना दिया, और कंपनीज you levered on levered. तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो तीसरे यूनिट से दो क्वेश्चंस बन गए यहाँ पे, जो मैं बता रहा हूं, तो दो भी बन सकते हैं, एक भी बन सकते हैं। अब जो हमारा पांचवा क्वेश्चंस बनेगा, पांचवा क्वेश्चंस बना है हमारा, ये देखिए हमारा क्वेश्चंस नंबर चार, अनलीवर्ड लीवर्ड से आ गया, और आ जाते हैं ये पी रेशियो डिविडेंड पॉलिसी आ गया, द फॉलोइंग द एक्सपेक्टेड, ये भी उसी चैप्टर से बना हुआ है। और अब आ जाते हैं पांचवें क्वेश्चन। पांचवें में वही जो हमने कहा था बॉमोल थ्योरी, वो आ गया, और what do you understand by the optimum dividend policy, ये आ गया। और एक ये कुछ थ्योरी आ गया, डिविडेंड पॉलिसी क्या होता है, write short note any three, gross net working capital क्या होता है, आर्बिट्रेज प्रोसेस क्या होता है, ये हो गया। तो ये इस तरीके से हमारा पेपर बना है।
तो मेरा कहने का मतलब समझिए, ऑनर्स का जो पेपर आएगा ना उसके अंदर तीस नंबर की आपकी रहने वाली है थ्योरी। तीस नंबर की थ्योरी पहला चैप्टर करोगे तो तीस की थ्योरी बची नहीं ना, पहला चैप्टर कर लिया तो हटा दो आप सात नंबर, तो थ्योरी कितने की बच गई सर? बीस की, लगभग लगभग बीस से बाईस नंबर की। अब इसमें भी आप लास्ट वाले चैप्टर का थ्योरी हटा देते हैं अगर वर्किंग कैपिटल वाले का, या फिर हम, अ, थर्ड चैप्टर वाले थर्ड यूनिट वाले का थ्योरी करके ही जाना, या डिविडेंड पॉलिसी का करके जाना, ठीक है, सात नंबर। तो ऐसे कुछ ज्यादा थ्योरी करने के लिए बच्चे क्या कर रहे हैं, देखो पहला चैप्टर करोगे सात नंबर आठ नंबर खत्म, डिविडेंड पॉलिसी वाला करोगे उसमें से भी थ्योरी आएगा, वो छोटा चैप्टर है उसमें से भी सात, चौदह नंबर निकल गए। सिर्फ पंद्रह नंबर के लिए आपको ढेर सारा थ्योरी पढ़ के जाना पड़ेगा पंद्रह नंबर के लिए। अगर आपके सारे प्रैक्टिकल खत्म हो जाएँगे तो बड़े आराम से आप ये थ्योरी कर सकते हैं। अगर आपके सारे प्रैक्टिकल खत्म नहीं हुए हैं तो आपको ये थ्योरी करने की जरूरत नहीं है। आ, आप सिर्फ और सिर्फ दो चैप्टर की थ्योरी, बाकी प्रैक्टिकल पे फोकस करिए, जहां से आप मार्क्स अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। सर आप दे दो व्हाट्सअप कर दूंगा, आप नंबर दे दो व्हाट्सअप कर दूंगा। बीटीडब्ल्यू मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया है गुरनीत कि डिविडेंड डिसीजन कैसे करना है। आपको सिर्फ तीन, तीन लेक्चर्स देखने हैं, तीन घंटे के, एक एक घंटे के, और बुक के क्वेश्चंस लगाने चालू करने हैं। और मैंने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के नाम से भी एक फोल्डर बनाया है, उन क्वेश्चंस को देख जाइएगा, उस टाइप के पेपर आने के चांसेस बनते हैं। ये सभी के थ्योरी चल रहे हैं, ऑनर्स प्रोग्राम सबके हैं, ये थ्योरी में कोई चेंजेस नहीं होगा। हम्म, ऑनर्स का परसों पेपर है, नहीं नहीं सेमेस्टर पांच का है परसों, तो एक पेपर आ भी जाएगा, देख भी लेना कैसा आता है पेपर परसों। एक प्रोग्राम डिफरेंट है, प्रोग्राम और ऑनर्स कोई डिफरेंट नहीं होता है, थ्योरी प्रोस्पेक्टिव से बिल्कुल सेम है एग्जैक्टली। मैं कल उसका भी पेपर आपको दिखा दूंगा, आपके पास टेन ईयर, आप चेक कर लेना एक बार मेरे थ्योरी को और उससे मिला लेना। बुक है, बुक से मिला लो चाहे आप। ये अभी अपलोड हो जाएगा। अजय सिर्फ पास के लिए बताएं सर, पास के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन दे रखा है, वो बाय लक होगा। मैं पहले कहना चाहूंगा कि अभी मैंने सिंपल बताया कैसे पढ़ना है। एक्चुअली इसमें फाइव मार्क्स की थ्योरी पूछी आप, मैं तीस नंबर की थ्योरी बोल रहा हूं, अगर पांच क्वेश्चन भी हो तो पच्चीस से तीस, तीस से ऊपर नहीं जाएगा थ्योरी आपका।
इनकम टैक्स करा दो, ओके सर। मैं कोर्स काफ़ी लेट परचेज किया है तो इम्पोर्टेंट आपके फोल्डर में जाइए और देखो जो बच्चे लेट कर रहे हैं ना, मैंने एक दो स्टार्टिंग में सबसे पहले जब वीडियो दोबारा लाइव में अपलोड हुआ ना तो स्टार्टिंग के सात, पाँच से सात मिनट जरूर देख लीजिएगा, आपको क्लियरिटी मिल जाएगा। और रहा बात कोर्स के अंदर, मैंने एक फोल्डर कौन सा डलवाया है सर, देख लो। कोर्स के अंदर इंपॉर्टेंट थ्योरी और बैक जा रहा है ये लाइव रिकॉर्डिंग, हाँ अब आ जाएगा। इसके अंदर देखोगे ना एक फोल्डर भी मैंने डलवा दिया है और ये उन्हीं क्वेश्चन मोस्ट एक्सपेक्टेड थ्योरी ये रहा आपका जो बच्चे मांग रहे थे, और क्वेश्चंस सभी चैप्टर के डलवाए हैं। ये क्वेश्चंस कहाँ से बनाए, जो मैंने पहले कर रखे थे कि बच्चा जो लास्ट टाइम पे मूवमेंट पे करे वो इन इन क्वेश्चंस को कर लेगा तो हो जाएगा। लेकिन इन सभी क्वेश्चंस को करने के लिए इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है, सिर्फ क्वेश्चंस है। तो आपको कॉन्सेप्ट तो मेन चैनल मतलब कि जो हमारा ये वाला पार्ट है वहीं से क्वेश्चन करना पड़ेगा, जो हमारा लेटेस्ट 2023 वाला पार्ट है वहाँ से आपको करना पड़ेगा। इसमें से कुछ कॉन्सेप्ट करना पड़ेगा और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस वहीं से करने पड़ेंगे आपको। टीवीएम मैंने करके सबके फोल्डर में डाला है, आप एक बार चेक करो। अगर यूनिट फाइव नहीं किया तो अशरफ यूनिट फाइव में capital, working capital, operating cycle, receivable management करके देखिए, कोई बड़ा चैप्टर नहीं है, एक दिन में भी तीनों निपटाया जा सकता है। मैं बोलूंगा कर लीजिए, अगर नहीं आता तो फिर थ्योरी पढ़ना पड़ेगा आपको। पासिंग के लिए मैंने एक्सपेक्टेड वाली दे रखा है। अब देखो पासिंग के लिए मैंने हर बार बताया कि क्या-क्या करना चाहिए। आप थर्ड यूनिट और फोर्थ यूनिट अच्छे से करिए और फिफ्थ यूनिट कर जाइए, पास हो जाएंगे। आप पहला यूनिट कर लीजिए, वो कल डल जाएंगे। दिया आपका एग्जाम कब है बताइए मुझे। पंद्रह नंबर का कैपिटल बजटिंग का आएगा सेमेस्टर पांच में, उन्नीस नंबर का आएगा तीन में, ट्वेंटी नाइन दिसंबर। आप प्रैक्टिस करिए, जो डाउट आता है पूछिए, वैसे कॉन्सेप्ट तो हो चुका है, बाकी मैं करा के डाल दूंगा। सर फाइव में ऑपरेट, ऑपरेटिंग करें या वर्किंग कैपिटल? ऑपरेटिंग देखो आधे घंटे का है, वर्किंग आधे घंटे का है, दोनों ही निपटा दो आप।
सर मैंने वर्किंग कैपिटल कर लिया, डिविडेंड पॉलिसी, डिविडेंड पॉलिसी कर लिया, operating cost of capital, value of firm कर लिया, working capital, operating cycle, should I next. आप अब कैपिटल बजटिंग उठाइए सीधा, सीधा कैपिटल बजटिंग आदि करना है आपको। अभी बताया मैंने, सारे मार्क कराए हैं जो जो कि ये इंपॉर्टेंट है तो वो इंपॉर्टेंट है। डाल दी ऑलरेडी, ऑलरेडी ना डाल दी, आप जाके चेक करो एक बार एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के हिसाब से। कैपिटल बजटिंग में कॉन्सेप्ट, जो बच्चा अभी स्टार्ट कर रहा होगा तो सारे क्वेश्चन पे फोकस मत करिए, सिर्फ कॉन्सेप्ट करा और क्वेश्चंस आप एग्जाम में कर लीजिएगा जाके। पास हो जाओगे, लेकिन मैं यही सजेस्ट करूँगा कैपिटल बजटिंग मत छोड़ो, करके जाओ।